हेलो फ्रेंड्स, PHP सीखने की इस सीरीज़ में आज हम डिस्कस करेंगे फंक्शंस इन PHP, कि function PHP में हम कैसे यूज करते हैं और इसके PHP में क्या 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 एडवांस है function के बारे में, ये हम सबको डिस्कस करेंगे। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको एक बात और बता देता हूँ कि अभी तक जो हमने function से पहले पहले का जो पार्ट डिस्कस किया है वो सिर्फ एक बेसिक पार्ट था जिसमें आपको इतनी प्रॉब्लम्स नहीं आई होंगी। बट यहाँ से जो अब एक नया पार्ट स्टार्ट हो रहा है फंक्शंस, फंक्शंस का PHP में बहुत बड़ा रोल है। तो आप इससे पहले के वीडियोस देखें सारी और वहाँ तक के सारे कॉन्सेप्ट्स हैं वो क्लियर कर दीजिए कीजिए। अगर आपको कोई उनमें प्रॉब्लम्स है, उन पार्ट्स में आपको कोई प्रॉब्लम है, तो आप वीडियोस में उस पर्टिकुलर वीडियो के कमेंट बॉक्स में कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हैं, मैं आपको रिप्लाई करूंगा, उसको सॉल्व करने की कोशिश करूंगा। तो कहने का मकसद ये है कि यहाँ से पहले की वीडियोस को आप सारी वीडियोस को देखें और कॉन्सेप्ट क्लियर करने के बाद, प्रैक्टिस करने के बाद ही यहाँ से आगे स्टार्ट करें, अदरवाइज आपको प्रॉब्लम आ सकती है आगे, क्योंकि यहाँ से अब थोड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक स्टार्ट होने वाले हैं। तो आज इस वीडियो में मैं डिस्कस करता हूँ function, और ये function का part-1 है, part-1 है, तो इसको स्टार्ट करते हैं। Functions, basically function is a piece of code that can be use many time in our program. जैसे कि आपने सी लैंग्वेज में भी पढ़ा होगा, I hope आपने फंक्शंस पहले डिस्कस किए होंगे, बट हम डिस्कस कर रहे हैं अब PHP में फंक्शंस के बारे में। तो बेसिकली function होता क्या है, function एक सेट ऑफ कोड होता है या मल्टीपल लाइन या सेट ऑफ कोड होता है जिसको हम अपने प्रोग्राम में कितने भी टाइम यूज कर सकते हैं, उसको मल्टीपल टाइम हम चाहें उतने टाइम इसको यूज कर सकते हैं। And function can take input as an argument list and can return a value. और function इनपुट के तौर पर कोई वैल्यू भी ले सकता है एज ए आर्गूमेंट, जिनको हम आर्गूमेंट बोलते हैं। function इनपुट भी ले सकता है और वैल्यू रिटर्न भी कर सकता है। अगर हमें ज़रूरत पड़ी तो हम function के द्वारा वैल्यू रिटर्न भी करवा सकते हैं। तो बेसिकली function कुछ नहीं है, function एक सेट ऑफ कोड है जिसको हम उस पर्टिकुलर कोड को या उन पर्टिकुलर लाइंस को हम मल्टीपल टाइम या बार-बार यूज ना करें, इसलिए हम उनको एक प्रॉपर एक पर्टिकुलर बॉक्स में डिफाइन कर देते हैं, जिसको हम function बोलते हैं, और इसको हम बार बार कॉल करवा सकते हैं जब हमें उस पर्टिकुलर लाइंस को रन करवाने की ज़रूरत होगी, तो हम इनको कॉल करवा सकते हैं। तो function is a set of code that can be used many time in our programs. Okay, तो अब हम देखते हैं कि function, function basically two types के होते हैं, ठीक है। पहला होता है pre defined function and second होता है यूजर डिफाइंड function. अब प्री डिफाइंड फंक्शंस में तो वो function आ गए जो हमने अभी डिस्कस, जो हम पहले से बने बनाए होते हैं php में, जैसे इको होता है, इको function, या प्रिंट function भी होता है, प्रिंट function, ठीक है। ये सारे फंक्शंस होते हैं जो बने बनाए होते हैं, तो इन्हें हम बना नहीं सकते, ये पहले से php में बने बनाए हमारे लिए या हमारी सुविधा के लिए बने बनाए पहले से अवेलेबल हैं, इनको हम सिंपल यूज कर सकते हैं, हमें इनको बनाने की ज़रूरत नहीं पड़ती है। तो ये होते हैं प्री डिफाइन, जो पहले से डिफाइन है। And second is user define function. User define function क्या होते हैं? जिनको यूजर खुद डिफाइन कर सकता है अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग। सपोज मुझे कुछ रिक्वायरमेंट्स है कि मैं टू नंबर्स को ऐड करना चाहता हूँ, तो इसके लिए मैं function बना सकता हूँ, अपनी रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग मैं function बना सकता हूँ। तो इसको बोलते हैं हम यूजर डिफाइंड function, जिनको यूजर डिफाइन कर सकता है। तो हम इसी वीडियो में हम बात करेंगे यूजर डिफाइंड function के बारे में, ठीक है। तो यूजर डिफाइंड function, इसका सिंटैक्स हम देख लेते हैं। इसका सिंटैक्स बहुत सिंपल होता है, function का सिंपल, सिंपल सा सिंटैक्स है php में। इसके लिए आपको क्या करना होता है, सबसे पहले function एक कीवर्ड है, function एक कीवर्ड है, ये आपको सबसे पहले लिखना होगा। इसके बाद, इसके बाद आपको function का नाम देना होगा और function का नाम देने के बाद ये दो स्मॉल ब्रैकेट्स लगाने होंगे, ठीक है। और इसके बाद ये इसकी function का बॉडी पार्ट हो गया। ये इसका सिंपल सा सिंटैक्स है function का। पहले function कीवर्ड, उसके बाद function का नाम, और यहाँ पर दो स्मॉल ब्रैकेट्स जिनमें हम आर्गूमेंट पास करेंगे, वो हम आगे देखेंगे कि कैसे आर्गूमेंट पास करते हैं, ये सब आगे डिस्कस करेंगे। ये एक सिंपल सिंटैक्स है function का। इस लाइन के बाद हम यहाँ पर जो कोड हम बार बार रन करवाना चाहते हैं, एग्जीक्यूट करवाना चाहते हैं, वो हम यहाँ पर डिफाइन करते हैं। तो ये हुआ थ्योरी पार्ट function के बारे में, सिंटैक्स क्या होता है, function क्या होते हैं और इनको हम यूज क्यों करते हैं। और जैसा कि आपको पता ही होगा function का यूज हम क्यों करते हैं, क्योंकि हमें हमारा कोड लेंदी ना हो, जो कोड हमें बार बार यूज हो रहा है उसको हम एक function में बना देते हैं। तो यही function का बिग एडवांटेज है कि हमें कोड को रीयूज कर सकते हैं, बार बार हमारा कोड लेंदी ना हो, इसके लिए हम एक function बना सकते हैं ताकि हमारा कोड दिखने में अच्छा लगे और ज़्यादा लेंदी ना हो, ठीक है। तो अब हम डिस्कस करते हैं प्रैक्टिकल पार्ट। इसका प्रैक्टिकली करके देखते हैं कि हम function को कैसे बनाते हैं। तो मैंने अपना नोटपैड ओपन किया हुआ है, ठीक है। तो और हाँ, इसमें मैं फंक्शंस में मैं आपको HTML के साथ बताऊंगा कि इसको HTML में कैसे एम्बेड करते हैं। अभी तो हम PHP सिंपल पढ़ रहे थे, मैंने पहले भी बताया कि HTML के साथ PHP को कैसे यूज़ करते हैं, बट यहाँ पर मैं फिर से HTML के साथ PHP को यूज़ करके बताऊंगा। तो सबसे पहले मैं HTML का बेसिक सिंटैक्स, जल्दी सा बेसिक सिंटैक्स लिख देता हूँ इसका। ये HTML का ओपनिंग टैग, ओपनिंग टैग हो गया और ये क्लोजिंग टैग हो गया, ठीक है। और इसके बाद HTML में एक टाइटल टैग होता है, ठीक है। तो मैंने ये टाइटल टैग मैं डिफाइन कर देता हूँ, इसमें मैं लिख देता हूँ कि फंक्शंस इन PHP, ठीक है। ये हो गया टाइटल। और टाइटल के बाद यहाँ पर होता है बॉडी टैग, ठीक है, या बॉडी टैग। और तो इस बॉडी टैग, ये हो गया बॉडी का क्लोजिंग टैग, और इस बॉडी में हम लिखेंगे हमारा प्रोग्राम। तो सबसे पहले तो मैं क्या कर देता हूँ, यहाँ पर एक एच टू टैग यूज कर लेता हूँ जो function में होता है और जो हेडिंग डिफाइन करने के काम में आता है। यहाँ पे मैं हेडिंग डाल देता हूँ कि function in PHP, ठीक है। तो ये हुआ HTML का सिंपल जो स्ट्रक्चर होता है, ये HTML का सिंपल स्ट्रक्चर है। तो अब हम यहाँ पर यूज करते हैं कि PHP को हम इसमें कैसे यूज करेंगे। तो यहाँ पर हम PHP use करेंगे, तो इसके लिए सपोज मैं PHP का एक function लिखता हूँ, ठीक है। यहाँ से हम PHP का कोड स्टार्ट करते हैं। ये मैंने PHP का टैग डिफाइन कर दिया है, ठीक है। यहाँ पर हम PHP का सारा कोड लिखेंगे। तो सबसे पहले मैं एक function बनाता हूँ, ठीक है। मैं एक function बनाता हूँ कि function, ये function जो कीवर्ड होता है, और इसके बाद function का नाम। सपोज मैं function का नाम दे देता हूँ प्रिंट नेम, ठीक है। एक function का नाम दिया है प्रिंट नेम, जो क्या करेगा, नेम को प्रिंट करवाएगा, ठीक है। और इस function के अंदर हम function की बॉडी डिफाइन करते हैं। उसमें लेट से मैं सिंपल एक function डिफाइन कर देता हूँ, एक नाम प्रिंट करवा देता हूँ लेट से एक्स वाई जेड, ठीक है। तो ये function हो गया है कंप्लीट। ये function क्या करेगा कि नेम प्रिंट करने के काम आता है ये function, ठीक है। हमने एक function बनाया है प्रिंट नेम नाम से, ये क्या करेगा, सिंपल एक नेम को प्रिंट करेगा, ठीक है। तो अब इसको हमें, ये तो function डिफाइन किया, ठीक है। अब हमें क्या करना होगा, इस function को कॉल करवाना होगा, ठीक है।
यहाँ पर हम function को कॉल करवाएंगे, ठीक है। तो अब function को कॉल करवाने के लिए हमें क्या करना होता है, function को कॉल करवाने के लिए हमें सिंपल function का नाम है इसको यूज करना होता है, ठीक है। तो जैसे मैं इस function को कॉल करवाता हूँ तो मैं क्या करूँगा, कॉल करवाने के लिए सिंपल function का नाम लिखूंगा यहाँ पे, कैसे, प्रिंट नेम, ठीक है, और ये दो स्मॉल ब्रैकेट्स के साथ ये सेमी कॉलन लगा दिया। तो ये होता है कॉलिंग ऑफ function, ठीक है, कि function को हम कैसे कॉल करवाते हैं। तो ये तो कॉल करवा दिया हमने function, बट अब ये function जो कोई नाम प्रिंट करेगा, यहाँ पर मैं इसको इको में डालता हूँ, ठीक है, इको। ये हो गया कंप्लीट function का कॉल। कैसे function हमने जो डिफाइन, ये हमने function डिफाइन किया है पहले और इसको हमने कॉल करवा दिया है। function को कॉल करवाने के लिए सिंपल हमें function का नाम देना होता है, ठीक है, ये function कॉल करवा दिया। अब अगर इसको मैं सेव करके कंट्रोल एस किया मैंने, और अगर इसको मैं आउटपुट देखना चाहूँ इसका, इसको मैं रिफ्रेश करूँ तो ये देख रहा है सिंपल वो नाम प्रिंट कर देता है एक्स वाई जेड। ये तो हेडिंग है हमारी जो हमने एच टी एम एल में दी थी एच टू टैग की सहायता से, और ये सिंपल उस नाम को प्रिंट कर रहा है एक्स वाई जेड, ठीक है, ये सिंपल एक नाम को प्रिंट कर रहा है। तो जैसा कि हमने अभी पढ़ा था कि हम किसी function को मल्टीपल टाइम, इस function को जितनी बार भी हम कॉल करवाना चाहें हम बार बार इस function को कॉल करवा सकते हैं। यही function का मीनिंग होता है कि हम इसको बार बार कॉल करवा सकते हैं। तो सपोज मैंने इसको कितने भी बार मैं इसको यूज कर सकता हूँ, कॉल करवा सकता हूँ। तो मैंने ये सपोज थ्री टाइम्स मैंने इसको कॉल करवा दिया, तो ये सिंपल थ्री टाइम इसका आउटपुट शो कर देगा X Y Z X Y Z X Y Z. तो यहाँ पर मैं क्या करता हूँ, एक बी आर टैग और दे देता हूँ यहाँ पर, ताकि हमें हमारा आउटपुट अच्छे से शो हो, ठीक है। अब मैं इसको अगर रिफ्रेश करता हूँ तो ये देख रहे हैं आप, इसने हमने तीन बार function कॉल किया था तो इसने तीन बार एक्स वाई जेड प्रिंट कर दिया है। बट अब प्रॉब्लम क्या है कि हम इस function को हमने तीन बार हमने इस function को कॉल किया है तो ये तीनों बार क्या कर रहा है, simple X Y Z print कर रहा है, तीनों बार एक्स वाई जेड प्रिंट कर रहा है। और ऐसा तो हम नहीं चाहते। अब हम चाहते हैं सपोज कि हम इसको कितनी बार भी कॉल करवाएं बट ये अलग अलग बार नाम प्रिंट करे, सिंपल एक्स वाई जेड नहीं प्रिंट करे। अब तो क्या कर रहा है, हर केस में एक्स वाई जेड प्रिंट करते जा रहा है। हम चाहते हैं कि हम इसको तीन बार कॉल करवाएं तो ये तीनों टाइम अलग अलग ना, अलग अलग नाम प्रिंट करे, ना कि सेम एक्स वाई जेड ही प्रिंट करे। तो इसको हम कैसे कर सकते हैं, इसको हम कर सकते हैं आर्गूमेंट के थ्रू, जिसको बोलते हैं हम आर्ग्यूमेंट। यहाँ पर हम आर्ग्यूमेंट पास कर सकते हैं, function में हम यहाँ पर आर्ग्यूमेंट पास कर सकते हैं। तो इसको करने के लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पर सबसे पहले एक आर्ग्यूमेंट है जिसको आर्ग्यूमेंट बोलते हैं। यहाँ पे हम कोई वैल्यू रखते हैं उनको आर्ग्यूमेंट बोलते हैं। यहाँ पे कोई वेरिएबल हम डिफाइन करते हैं उनको हम बोलते हैं आर्ग्यूमेंट। ये आर्ग्यूमेंट कितने भी हो सकते हैं। अभी मैं एक आर्ग्यूमेंट डिफाइन कर रहा हूँ जिसका नाम मैंने दे दिया वेरिएबल नेम। तो अब ये क्या करेगा, यहाँ पर नेम function में हम इनपुट ले रहे हैं, ठीक है, कोई नाम हम इनपुट ले रहे हैं। तो अब इस इनपुट, इस नाम को हम क्या करेंगे, सिंपल यहाँ पर प्रिंट करवा देंगे, ठीक है, नेम, ठीक है। मैंने क्या किया, function में एज ए आर्गुमेंट एक नाम मैंने इनपुट लिया, ठीक है, ये नाम इनपुट लिया जो यूजर देगा, यूजर हमें देगा कॉलिंग करवाते टाइम, और इस नाम को, इस सिंपल उस नाम को इनपुट को मैंने नेम नाम के वेरिएबल में स्टोर करवा लिया, ठीक है। मैंने इसको स्टोर करवा लिया नेम नाम के वेरिएबल में। अब इस नेम को मैं सिंपल यहाँ पर प्रिंट कर देता हूँ, ठीक है। मैंने यहाँ से सिंपल इको के इको का यूज करके इसको प्रिंट करवा दिया। अब क्या होगा, यूजर जैसे जो भी नाम यहाँ पर इनपुट के तौर पे देगा उसको इस वेरिएबल में स्टोर करेगा और उसी नाम को यहाँ पे प्रिंट करवा देगा। तो ऐसा करने पर हम मल्टीपल टाइम इस function को कॉल करवा के मल्टीपल नेम्स या अलग अलग नेम को प्रिंट करवा सकते हैं। सपोज अब मैं यहाँ पे इस function को कॉल करवाता हूँ, ठीक है। अगर मैं इसको सेव करके और अभी इसको कॉल करवाता हूँ, यहाँ पर कोई नाम नहीं दे रहा, मैं कोई इनपुट नहीं दे रहा, ठीक है, कोई वैल्यू प्रोवाइड नहीं कर रहा। तो अभी अगर इसको मैं रन करवाता हूँ तो यहाँ पर ये एरर देगा, ठीक है। जैसे आप देख रहे हैं कि मिसिंग आर्ग्यूमेंट वन, ठीक है जी, दे रहा है कि इस function में जो आर्ग्यूमेंट है, जैसा कि हमने यहाँ पर function तो इनपुट ले रहा है, ठीक है, बट ये यहाँ पर अपन कॉलिंग के टाइम में इसमें कोई इनपुट नहीं दे रहे, जो यही एरर दिखा रहा है, देख रहे हैं आप, ये एरर दिखा रहा है कि missing argument one for this function, ठीक है, कि जो आर्ग्यूमेंट आप यहाँ पर ले रहे हैं एज ए इनपुट वो यहाँ पे मिसिंग है, यहाँ पर आप कोई वैल्यू नहीं प्रोवाइड कर रहे। तो हमको क्या करना होगा, यहाँ पर नाम सपोज मैंने एक्स वाई जेड प्रोवाइड कर दिया, ठीक है, एक्स वाई जेड मैंने यहाँ पे प्रोवाइड कर दिया, तो अब ये क्या करेगा, एक्स वाई जेड प्रिंट कर देगा, ठीक है। अभी के लिए मैं इसको, इनको मैं कमेंट में डाल देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ पर मैंने क्या किया, इस function को कॉल करवा दिया, ठीक है, और मैं यहाँ पर एक्स वाई जेड इसमें एज ए इनपुट में दे रहा हूँ, ठीक है। तो अब इसको मैं सेव करके अगर इसको मैं रिफ्रेश करता हूँ तो ये सिंपल यहाँ पर एक्स वाई जेड प्रिंट कर देता है, ठीक है, ये एक्स वाई जेड यहाँ पर प्रिंट कर दे रहा है। तो अब देखना है कि इस function को मैं मल्टीपल टाइम कॉल करवा सकता हूँ। सपोज मैंने इसको तीन बार कॉल करवा दिया और मैं तीनों बार इसमें अलग अलग नाम प्रोवाइड कर देता हूँ। सपोज यहाँ पर अब की बार मैं पी क्यू आर दे देता हूँ और अब की बार इसमें मैं सपोज ए बी सी दे देता हूँ, ठीक है। मैंने तीन बार इस function को कॉल करवा दिया और तीनों बार मैंने अलग अलग नाम इसमें एज ए इनपुट दिया है। तो अब ये क्या करेगा, तीनों बार अलग अलग इन तीनों नाम को प्रिंट कर देगा। जैसे मैंने इसको रिफ्रेश किया तो आप देख रहे हैं X Y Z, P Q R and A B C, ये प्रिंट कर देता है, ठीक है। तो इस तरीके से हम आर्ग्यूमेंट का यूज करके function को और अच्छे से डिफाइन कर सकते हैं। अलग अलग बार कॉलिंग करते हैं तो हम अलग अलग नाम इसमें प्रिंट करवा सकते हैं। तो ये तो हुआ आर्ग्यूमेंट जिसमें हमने सिंगल आर्ग्यूमेंट लिया, इसमें एक ही आर्ग्यूमेंट हम ले रहे हैं। तो यहाँ पर ऐसी कोई लिमिट नहीं है, आप यहाँ पर कितने भी आर्ग्यूमेंट ले सकते हैं, ठीक है। सपोज मैं यहाँ पर एक आर्ग्यूमेंट और ऐड कर देता हूँ एज, ठीक है। सपोज मैं यहाँ पर एज आर्ग्यूमेंट, एज नाम का एक वेरिएबल और बना देता हूँ, तो ये दो आर्ग्यूमेंट हो गए। तो अब हमें यहाँ पर दो ही आर्ग्यूमेंट पास करने होंगे। जितने आर्ग्यूमेंट हम function में डिफाइन कर रहे हैं function की डेफिनेशन में, उतने ही वैल्यू हमें, उतनी ही वैल्यू हमें कॉलिंग के टाइम पे एज ए इनपुट प्रोवाइड करनी होगी, ठीक है। तो अब मैं सपोज यहाँ पर दो आर्ग्यूमेंट ले लिए, नेम पर्सन का नाम और उसकी एज। तो अब मैं यहाँ पर ये पर्सन का नाम और कॉमा करके यहाँ पर मैं इसकी एज भी दे सकता हूँ, ठीक है, ट्वेंटी, ऐसे ही इसकी लेट से ट्वेंटी फाइव और इसकी लेट से थर्टी। मैंने function में उसका नाम प्रिंट किया और एज नाम प्रोवाइड किया और एज प्रोवाइड की, ऐसे इसका भी नाम और एज प्रोवाइड की, दो इनपुट में प्रोवाइड कर रहा हूँ। तो यहाँ पे मैंने function में दो ही आर्ग्यूमेंट डिफाइन कर दिए। तो सपोज मैं यहाँ पर लिख सकता हूँ कि यहाँ पर मैं लिख सकता हूँ इसको प्रिंट करवाने के लिए, एज को प्रिंट करवाने के लिए मैं लिख देता हूँ यहाँ पर लेट से कि हेलो, इसका नाम, और इसके बाद लिख देता हूँ हेलो, यहाँ पर मैं लिख देता हूँ योर एज इज, ठीक है ये, और यहाँ पर मैं उस वैल्यू उसको मैं एज को यहाँ पर मैं प्रिंट करवा देता हूँ, ठीक है। तो ये मैंने क्या किया, उस function में नेम और एज, एज दो आर्ग्यूमेंट ले रहे हैं हम, और यहाँ पर मैंने इसको प्रिंट करवा दिया हेलो, फिर इसका नाम प्रिंट करेगा ये, और नाम प्रिंट करके बता देगा कि योर एज इज दिस, ठीक है। तो इस function को अगर अब मैं सेव करके और इसको मैं अगर रन करवाता हूँ तो आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका output, hello X Y Z your age is twenty, ऐसे ही hello P Q R your age twenty five, और ऐसे ही hello A B C your age is thirty, ठीक है। तो ऐसे हम यहाँ पर मल्टीपल आर्ग्यूमेंट भी ले सकते हैं, ठीक है। तो इस वीडियो में हमने अब क्या डिस्कस किया है अभी तक कि function कितने टाइप के होते हैं, function क्या होते हैं और function को कैसे डिफाइन करते हैं, ये हमने देख चुके हैं। और हमने देखें कि function में आर्ग्यूमेंट हम कैसे लेते हैं, आर्ग्यूमेंट लेके हम कैसे इनको यूज कर सकते हैं function को। तो अभी हम नेक्स्ट वीडियो में देखेंगे, ये function का part-1 है। अभी मैं function की ही एक नेक्स्ट पार्ट और अपलोड करूंगा जिसमें हम डिस्कस करेंगे कि function में हम वैल्यू कैसे रिटर्न करते हैं और function के बारे में हम और बहुत कुछ देखेंगे। तो अभी तो आप इस function के बारे में प्रैक्टिस कीजिए, जो इस वीडियो में हमने देखा है उसको प्रैक्टिस कीजिए। मैं फिर से बोल रहा हूँ क्योंकि function है जो php में बहुत बड़ा, इसका बहुत बड़ा रोल है, बहुत ही इंपॉर्टेंट है फंक्शंस php में। तो आप function को अच्छी तरीके से इसकी प्रैक्टिस कीजिए, डिफरेंट डिफरेंट तरीके से हम function बनाइए और डिफरेंट डिफरेंट तरीके से आप उसमें आर्गूमेंट लेके उसको डिफरेंट डिफरेंट function में डिफरेंट डिफरेंट आर्गूमेंट लेके आप उसको प्रिंट करवा के देखें तो उसको इससे आपको अच्छी प्रैक्टिस होगी। और नेक्स्ट वीडियो में हम, जैसा कि मैंने बताया कि नेक्स्ट वीडियो में मैं इस function के बारे में part-2 अपलोड करूंगा, जिसमें हम और देखेंगे function के बारे में कि function में हम वैल्यू कैसे रिटर्न करवा, रिटर्न करवा सकते हैं। तो thank you for watching this video, and इसको वीडियो को अगर आपको पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए ताकि आप सारी वीडियोज़ को वन बाय वन देख सकते हैं और प्रैक्टिस करते रहिए। तब तक के लिए बाय।